गुड मॉर्निंग फ्रेंड, आज हम क्लास ट्वेल्थ मैथ्स का एक्सरसाइज 3.3 का कंसेप्ट करेंगे, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस 3.3 के कंसेप्ट में आप लोग देखिए कि आप लोगों को इस कंसेप्ट में दो तीन चीजें पूछी जाएगी, जिनका जिक्र मैं भी कर रहा हूं। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा आव्यूह का परिवर्त। आव्यूह का परिवर्त मतलब इसे आप कहेंगे ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स। मैट्रिक्स का ट्रांसपोज आप कैसे निकालेंगे, ये डेफिनेशन मैंने लिखी हुई है कि यदि आपके पास कोई मैट्रिक्स है ए, इस मैट्रिक्स आपकी एम क्रॉस एन की है, इस मैट्रिक्स में आप करेंगे क्या कि इस आव्यूह की जो आपकी पंक्ति है, आव्यूह की जो आपकी क्या है पंक्ति, अगर आप इस पंक्ति को इसका स्तंभ बना दे, पंक्ति को क्या बना दे, स्तंभ बना दे, या आप ऐसा भी कह सकते हैं कि कोई आपका कॉलम है, इस कॉलम को आप रो बना दे। कहने का मतलब है, आप सीधे शब्दों में समझिए कि किसी आव्यूह का जो ट्रांसपोज निकालना है उसकी रो को उसके स्तंभों में या स्तंभों को पंक्तियों में अगर हम परस्पर विनिमय कर दें तो आपको ट्रांसपोज ऑफ ए मिल जाएगा, आव्यूह का परिवर्त प्राप्त हो जाएगा। यदि ए का, यदि ए कोई आव्यूह है तो आव्यूह की पंक्तियों का स्तंभों में या स्तंभों को पंक्तियों में बदल दिया जाए तो आव्यूह ए का आपको परिवर्त प्राप्त हो जाता है। आव्यूह ए का परिवर्त आप कैसे निकालते हैं, ट्रांसपोज ऑफ ए को आप लिखते हैं ए डैश, या आप इसको ए टी से भी डिनोट कर सकते हैं। कुछ बुक्स पर ये ए थीटा से डिनोट होता है, आप लोग ध्यान दें। एक एग्जांपल से समझिए कि आपके पास एक आव्यूह है A, A B C D E F G H इसके एलिमेंट है, दो इसकी रो हो गई, चार इसके क्या हो गए कॉलम, तो टू बाई फोर का ये आव्यूह है। तो अगर मैं इस आव्यूह का परिवर्त निकालूं तो इस आव्यूह का परिवर्त क्या होगा, ए डैश। और इस ए डैश को क्या कहा मैंने कि जो इसकी पंक्ति है, इस पंक्ति को यदि मैं स्तंभ के रूप में लिख दूं और दूसरी पंक्ति को किसके रूप में लिख दूं, दूसरे स्तंभ के रूप में लिख दूं, तो यही आव्यूह का क्या कहलाता है, ट्रांसपोज। मतलब पंक्ति को स्तंभ या स्तंभ को पंक्ति बना दिया जाए तो आप लोगों का क्या बन जाएगा, ट्रांसपोज ऑफ ए निकल जाएगा। जैसे इसकी कोटि क्या थी, दो इसमें पंक्ति थी, चार इसमें स्तंभ थे, इसमें अब उल्टा हो गया, इसमें पंक्ति कितनी हो गई, एक दो तीन चार, और स्तंभ कितने हो गए, दो। तो इस तरीके से आप क्या करेंगे, आप ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स निकालेंगे। बहुत आसान है ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स निकालना। इसमें आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि जो भी आपके पास आव्यूह दिया होगा उस आव्यूह में पंक्तियों को स्तंभ में लिख देना है, आपको उसका ट्रांसपोज ऑफ ए प्राप्त हो जाएगा। ट्रांसपोज ऑफ ए की कुछ प्रॉपर्टी है, कुछ गुणधर्म है कि यदि आपके पास कोई आव्यूह है ए और उस आव्यूह का आप ट्रांसपोज निकालते हैं और दोबारा फिर उसका ट्रांसपोज निकालते हैं तो वो किसके बराबर होगा, ऑब्वियसली ए के बराबर होगा। पहले उसकी पंक्ति को स्तंभ बनाया, फिर उसके स्तंभ को पंक्ति बनाई, तो फिर से वही आव्यूह तो मिलेगा। इसलिए आव्यूह, किसी आव्यूह के परिवर्त का परिवर्त पढ़ेंगे कैसे कि ट्रांसपोज ऑफ ए का ट्रांसपोज दोबारा से अब निकालेंगे तो ए आ जाएगा। यदि आपके पास दो मैट्रिक्स है ए और बी, आपने उनका पहले मल्टीप्लाई किया और उसका फिर ट्रांसपोज निकाला, तो ये जो बराबर होगा ये अलग से होगा, बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज। इसे रिवर्स रूल कहते हैं।
इसमें रिवर्स लग जाएगा, बी पहले आ जाएगा और ए बाद में आ जाएगा। इस तरीके से इसको ध्यान रखें कि जब हम दो आव्यूहों का गुणनफल करें और उसका परिवर्त निकालें तो वहां पर रिवर्स रूल लगेगा, आव्यूह बी का परिवर्त पहले आएगा और ए का बाद में। यदि आपने दो आव्यूह को जोड़ा है और उसका परिवर्त निकाल रहे हैं तो आव्यूह ए का परिवर्त प्लस आव्यूह बी का परिवर्त आएगा। इसी तरीके से आपके पास यदि आपने किसी एलिमेंट से आव्यूह ए में मल्टीप्लाई की है तब आप उसका परिवर्तन निकालेंगे तो आप या तो क्या कर सकते हैं, सीधे उस एलिमेंट को कॉमन लेके, उस कांस्टेंट को क्या लेके, कॉमन लेके भी परिवर्त निकाल सकते हैं। ये मोस्ट इंपोर्टेंट आप लोगों के पास है। इससे रिलेटेड आपके पास दो टाइप के फिर मैट्रिक्स आती है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन बोर्ड परीक्षा में आपसे पूछा जाता है। अब आपके पास दो टाइप की और मैट्रिक्स आएगी जिसे कहेंगे आप symmetric matrix, सममित आव्यूह। ध्यान से समझिए कि symmetric matrix मतलब सममित आव्यूह। अब symmetric matrix क्या होगी, सीधे शब्दों में समझिए कि यदि ए आव्यूह है और इस आव्यूह का आप परिवर्त निकालते हैं, यदि कोई आव्यूह है और उस आव्यूह का आप परिवर्त निकालते हैं, ट्रांसपोज निकालते हैं और फिर से वही मैट्रिक्स आपको मिल जाती है तो ये symmetric matrix कहलाती है। symmetric का मतलब, सममित का मतलब कि जिसका आपने ट्रांसपोज निकाला और आपको वही मैट्रिक्स मिल जाए तो वो क्या कहलाएगी, सममित। आव्यूह ए एक सममित आव्यूह कहलाता है। यदि उस आव्यूह का परिवर्त निकाला जाए तो वो आपको फिर से क्या मिल जाती है, वही मैट्रिक्स मिल जाती है। फिर से देखिएगा एग्जाम्पल से समझिए कि आपके पास एक आव्यूह है one minus one five minus one two one five one three. अगर आप इसका ट्रांसपोज निकालोगे, ट्रांसपोज निकालोगे तो आपको पता है कि इसकी रो को आपको क्या लिखना पड़ेगा, कॉलम वाइज लिखना पड़ेगा। रो को कॉलम वाइज लिखना पड़ेगा। तो इसकी रो थी वन माइनस वन फाइव, तो अब ये कॉलम बना दो one minus one five, minus one two one इसकी रो थी, इसको कॉलम बना दो माइनस वन टू वन, और फाइव वन थ्री इसकी रो थी और इसको कॉलम बना दो। तो देखिए आप क्या किया कि जैसे ही हमने इसकी रो को कॉलम बनाया आपको फिर से क्या मिल गई, ए ही मिल गई। तो अगर आपका ए डैश बराबर ए आ जाए, किसी आव्यूह का परिवर्त वही आव्यूह आ जाए तो आप उसे क्या कहेंगे, सममित आव्यूह कहेंगे। मोस्ट इंपोर्टेंट है, परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद देखिए कि इसके बाद इसका जो दूसरा टाइप है वो है विषम सममित आव्यूह। विषम सममित आव्यूह क्या होगा, इसे आप एंटी symmetric matrix भी कह सकते हैं और आप इसको skew symmetric भी कहेंगे। कहीं कहीं बुक पर यह skew symmetric लिखा हुआ है, इसलिए कंफ्यूजन नहीं है। एंटी symmetric बोलो या skew symmetric बोलो, कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों एक ही चीजें हैं। तो skew symmetric matrix या एंटी symmetric matrix यही होती है विषम सममित आव्यूह। इसमें क्या होगा कि यदि आप ए कोई आव्यूह, आव्यूह ए है, ये विषम सममित कहलाएगा, मतलब एंटी symmetric कहलाएगा। यदि आप उस आव्यूह का ट्रांसपोज निकालते हैं, आव्यूह ए का परिवर्त निकालते हैं, वो माइनस ऑफ ए के टाइम्स आ जाता है, माइनस ऑफ आ जाता है आव्यूह, मतलब आव्यूह ए में वो ऋणात्मक के बराबर आ जाता है, तो एंटी symmetric कहलाता है।
एक एग्जाम्पल से समझो कि ये जो मैं आप लोगों को एग्जाम्पल ये वाला और ये वाला जो एग्जाम्पल करवा रहा हूं, ये आपका एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर सेवन भी इसी के साथ कंप्लीट हो गया। ये क्वेश्चन नंबर सेवन है आपकी बुक का कि आव्यूह A zero one minus one minus one zero one one minus one zero, ये आप ध्यान में रखेंगे। अब जैसे ही आपने इसका परिवर्त निकाला तो इसकी रो को क्या बना दिया, कॉलम। तो ए डैश बराबर हो गया जीरो वन माइनस वन, ये हो गया minus one zero one, one minus one zero, ये आपने बना दिया। अब आपने देखेंगे कि इसमें से अगर मैं माइनस कॉमन ले लूं तो जैसे मैंने माइनस कॉमन लिया तो ये तो जीरो रहेगा, ये माइनस का प्लस हो जाएगा, ये प्लस का माइनस हो जाएगा, ये प्लस वाला है ये माइनस बन जाएगा, ये जीरो रहेगा, ये माइनस का प्लस हो जाएगा, ये माइनस का प्लस हो जाएगा, ये प्लस का माइनस हो जाएगा। अब माइनस साइन कॉमन आया और अंदर क्या दिख रहा है आपको, मैट्रिक्स ऑफ ए। तो ये हो गया ए डैश बराबर मैट्रिक्स ऑफ ए यदि बन गया तो आप लोग कह सकते हैं कि ये कैसा symmetric, एंटी symmetric matrix है। तो दो बातें ध्यान में रखना है कि किसी भी आव्यूह का परिवर्त यदि स्वयं आव्यूह हो, ए के बराबर हो तो वो सिमेट्रिक कहलाएगा, और माइनस ए के बराबर हो तो वो एंटी symmetric कहलाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट है। इससे रिलेटेड दो क्वेश्चन आपसे बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते हैं कि ये आपके पास थ्योरम नंबर वन भी है, इसको प्रूफ भी करो आप लोग, बुक पर है, इसको प्रूफ देख लीजिए, इसका प्रूफ देख लीजिए। ये कह रहा है कि यदि ए कोई वर्ग आव्यूह आपके पास है, अगर आपके पास कोई वर्ग आव्यूह है तो उस आव्यूह और उसके परिवर्त को जोड़ दो, पहले उस आव्यूह उसका परिवर्त निकालो और उसे जोड़ दो, तो ये एक सममित आव्यूह बन जाएगा। और आपने यदि आव्यूह और उसके परिवर्त को एक दूसरे से घटा दिया, अंतर आया, तो वो एंटी symmetric होगा। इस प्रॉपर्टी को याद रखना मोस्ट इंपोर्टेंट प्रॉपर्टी है कि कोई आव्यूह यदि किसी आव्यूह ए और उसके परिवर्त को जोड़ दें तो सममित आव्यूह मिलता है, आव्यूह में से उसके परिवर्त को घटा दें तो एक विषम सममित आव्यूह मिलता है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके पास परीक्षा में पूछे जाते हैं। इसके बाद आपके पास एक क्वेश्चन, एक नोट और है कि आपके पास कोई भी आव्यूह है, वर्ग आव्यूह ए, इस आव्यूह को आप एक सममित और एक विषम सममित आव्यूह के रूप में लिख सकते हैं। इससे रिलेटेड फोर मार्क्स का एक क्वेश्चन आपके पास बोर्ड में पूछा जाता है कि आपने देखो इसको योगफल के रूप में कैसे लिख सकते हैं। इसको योगफल के रूप में ऐसे लिख सकते हैं कि कोई आव्यूह ए है, आप लोग अच्छे से जानते हैं कि ए प्लस ए डैश सममित होता है और ए माइनस ए डैश क्या होता है, विषम सममित होता है। तो इसको आव्यूह ए के बराबर आप लिख सकते हैं। कैसे, देखिए पहले आप ए और ए डैश को जोड़ेंगे और उसमें टू से डिवाइड करेंगे और फिर ए से ए डैश सब्ट्रैक्ट करेंगे और उसमें टू से डिवाइड करेंगे। बहुत आसान सा है। देखिए वन बाई टू इस मका मल्टीप्लाई किया तो ए बन जाएगा, plus one by two A dash बन जाएगा, plus one by two A minus one by two A dash. ये प्लस का है, ये माइनस का है, कैंसिल हो जाएगा। ये half A by two, half A by two मिलकर क्या बन जाएगा, ए। तो ये ए ही है, बस इसको लिखने का आपको प्रोसेस है कि आपको कोई भी आव्यूह गिवन होगा, कोई भी आव्यूह दिया होगा, उसमें आपने क्या करना है, उस आव्यूह का परिवर्तन निकालना है, दोनों को जोड़ देना है और दो से भाग देना है तो सममित मिल जाएगा। आव्यूह में से उसके परिवर्त को घटा देना है, दो से भाग देना है तो विषम सममित मिल जाएगा। उन दोनों को जोड़ देंगे तो फिर से आपको वो आव्यूह मिल जाएगा। तो एक आव्यूह को आप एक सममित और विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में लिख सकते हैं। ऐसा आप लोगों को इस प्रॉपर्टी में देखने को मिलेगा। एग्जाम्पल नंबर 22 है, इस पर सॉल्व करिए, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.